Hello and welcome back to BioXLD। तो इस वीडियो में हम देखते हैं कि कैसे हम Percent Solutions को प्रिपेयर करें अगर हमारा स्टार्टिंग मटेरियल कोई सॉलिड सब्सटेंस या सॉलिड मटेरियल हो। बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट्स या एसेज होते हैं जहाँ पे हमें Percent Solutions प्रिपेयर करना पड़ता है। तो उसके लिए हमें उससे पहले एक calculations करना पड़ता है जिससे हमें पता चलता है कि हमें कितना ग्राम्स ऑफ सॉल्यूट या सॉलिड मटेरियल को वे करें ताकि हमें डिज़ायर वॉल्यूम और परसेंट का सॉल्यूशन मिल जाए। तो Percent Solutions क्या होता है? अगर हमारे पास कोई सॉलिड सब्सटेंस या मटेरियल हो तो उसको हम यूजुअली मास Percent Solutions कहते हैं। क्यों? क्योंकि उस स्टार्टिंग मटेरियल का कुछ मास होता है, तो उसका जब हम Percent Solutions बनाते हैं तो उसको मास Percent Solutions कहते हैं। इसका डेफिनेशन होता है, it is defined as gram of solute पर 100 ml of solution, यानी कि कितना gram of solute solid material dissolve in total 100 ml of solution. For example यहाँ पे है 20% NaCl solution. तो 20% NaCl solution का मतलब क्या होता है कि 20 ग्राम ऑफ सोडियम क्लोराइड डिसॉल्व होता है टोटल 100 ml ऑफ सॉल्यूशन में। मतलब हमें क्या करना है, पहले हमें 20 ग्राम NaCl को वे करना है, उसके बाद उसको डिसॉल्व करना है 100 ml से कम वाले वॉल्यूम में। फॉर एग्जांपल मान लो यहाँ पे 70 ml, तो 70 ml में हमने 20 ग्राम NaCl डिसॉल्व किया अच्छी तरह से। उसके बाद हम ऊपर से और डिस्टिल वाटर ऐड करते जाएंगे ताकि फाइनल वॉल्यूम जो है वो 100 ml बन जाए। ऐसा नहीं करना है कि आपको सेवेंटी, अ, 20 ग्राम NaCl लेना है और डायरेक्ट 100 ml लेना है वाटर और दोनों को मिक्स करना है। ऐसा नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हो तो फिर फाइनल वॉल्यूम जो होता है वो 100 ml से भी ज़्यादा होता है। तो इसीलिए क्या करना है, सबसे पहले हमें वे करना है। वे करने के बाद जितना हमारा डिज़ायर वॉल्यूम है, फाइनल डिज़ायर वॉल्यूम है, उससे कम वाले वॉल्यूम में हमें पहले सॉल्यूट को डिज़ोल्व करना है, फिर उसके बाद हम जाके वॉल्यूम को मेकअप करना है। तो ऐसे बनता है Percent Solutions। किसी भी स्टार्टिंग मटेरियल या सॉलिड सब्सटेंस या केमिकल सब्सटेंस का अगर हमें Percent Solutions प्रिपेयर करना है तो उसके लिए हमें पहले कुछ calculations करना पड़ता है। Calculations करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि हमारा डिज़ायर्ड परसेंट क्या है, डिज़ायर्ड वॉल्यूम कितना है, और उस हिसाब से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हम कितना ग्राम ऑफ सॉलिड सब्सटेंस या केमिकल सब्सटेंस को वे करें ताकि हमें फाइनल डिज़ायर्ड परसेंट और डिज़ायर्ड वॉल्यूम का एक सॉल्यूशन मिल जाए।
तो इसके लिए हमारे पास है एक फॉर्मूला जिसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हम कितना ग्राम्स ऑफ सॉल्यूट या सब्सटेंस को वे करें ताकि हमें फाइनल डिज़ायर्ड परसेंट और वॉल्यूम का सॉल्यूशन मिल जाए। तो वो फॉर्मूला है grams is equal to desired percent into desired volume divided by hundred. ये डिज़ायर्ड वॉल्यूम जो है वो एम एल में होता है। तो इसी फॉर्मूले से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हम कितना ग्राम्स ऑफ सोल्यूट वे करें। तो इस चीज़ को हम एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। एग्जांपल है prepare 300 ml of 15% potassium hydroxide solution, यानी कि हमें प्रिपेयर करना है 15% पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, वो भी 300 ml। तो इस चीज़ के लिए हमारे पास वही फॉर्मूला है, grams is equal to desired percent into desired volume divided by 100। यहाँ पे डिज़ायर्ड परसेंट जो है वो 15% है, तो वो यहाँ पे हमने पुट किया। डिज़ायर्ड वॉल्यूम जो है वो यहाँ पे 300 ml है, तो वो हमने यहाँ पे पुट किया डिवाइडेड बाय 100। अब जब इसको हम कैलकुलेट करते हैं तो वो आ जाता है 45 ग्राम। ये 100 जो होता है वो 300 से कट होता है, तो यहाँ पे 3 होता है, 15 थ्री ज़ 45। तो फाइनल जो हमें ग्राम जो है वो आ गया यहाँ पे 45, यानी कि हमें 45 ग्राम को वे करना है। वे करने के बाद हम इसको 300 से कम ml में हमें इसको पहले डिज़ोल्व करना है। मान लो यहाँ पे हम करते हैं 200 ml में 45 ग्राम को डिज़ोल्व करते हैं। उसको डिज़ोल्व करने के बाद हम ऊपर से और डिस्टिल वाटर ऐड करते जाएंगे ताकि फाइनल वॉल्यूम जो है वो 300 ml बन जाए। तो जो वॉल्यूम बन जाता है वो होता है 15% potassium hydroxide solution of 300 ml। तो ऐसे प्रिपेयर करते हैं percent solutions. तो ऐसे कैलकुलेट करते हैं कि कितना ग्राम हमें वे करना चाहिए ताकि हमें फाइनल डिज़ायर्ड परसेंट और वॉल्यूम का सॉल्यूशन मिल जाए। बहुत सारे ऐसे biochemical solutions प्रिपेयर करना पड़ता है जहाँ पे हमें फॉर्मूला यूज़ होता है, तो हर जगह पे फॉर्मूला याद रखना थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। तो इसके लिए हम इस चीज़ को, percent solutions को एक सिंपल ट्रिक के थ्रू भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं without using the formula. For example वही एग्जांपल लेते हैं, prepare 300 ml of 15% potassium hydroxide solution. यहाँ पे हम 300 ml बना रहे हैं, तो हम पहले 100 100 100 करके अलग करेंगे। तीन हंड्रेड एम एल के होंगे यहाँ पे, 100 M L, hundred M L, hundred M L. अब मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि percent solution का मतलब होता है कि 100 एम एल में वही कितना, जितना भी परसेंट मेंशन है उतना ग्राम का सल्यूट या स्टार्टिंग मटेरियल डिजॉल्व होता है। तो यहाँ पे 15% है, यानी कि फर्स्ट 100 एम एल में भी 15 ग्राम होना चाहिए, सेकेंड 100 एम एल में भी 15 ग्राम होना चाहिए और थर्ड 100 एम एल में भी 15 ग्राम होना चाहिए। तो ऐसे तीन 15 ग्राम आ रहा है, तो तीनों को जब हम प्लस करता है तो फिर फाइनल जो होता है वो 45 ग्राम होता है। तो ऐसे भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमें कितना ग्राम ऑफ सल्यूट या स्टार्टिंग मटेरियल लेना पड़ेगा ताकि हमें डिज़ायर्ड वॉल्यूम और परसेंट का सॉल्यूशन मिल जाए। तो इस चीज़ को आप याद रखिए ताकि आप कहीं पे भी, अ, percent solutions प्रिपेयर करने को आ जाता है तो फिर आप इजीली कर सकते हैं। अगर आपको इस 300 एम एल की जगह पे यहाँ पे 500 एम एल दिया होता तो फिर ये आप यहाँ पे क्या करोगे, ऐसे 100 एम एल का 5 लिखोगे, 100 M L, 100 M L, 100 M L, 100 M L करके 5 लिखोगे। उसके नीचे जितना भी परसेंट मेंशन है उतने पर उतने ग्राम का आपको लिखना है। यहाँ फॉर एग्जांपल यहाँ पे 15% है तो फिर आप हर 100 एम एल के नीचे आपको 15 ग्राम लिखते जाना है और जितना भी 15 ग्राम होगा उनको आपको ऐड करना है। फाइनल ऐड करने के बाद जो भी टोटल आता है उसी को आपको वे करना पड़ेगा। तो आप जब वे करके आप सॉल्यूशन बनाओगे तो वो होता है आपका percent solution, desired percent solution, desired volume और डिजायर्ड परसेंट का सॉल्यूशन होता है। तो ऐसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं इजीली किसी भी percent solutions को। तो ये था percent solutions के बारे में। अगर आपको कोई भी डाउट हो रिलेटेड टू दिस टॉपिक या प्रॉब्लम होता है calculations करने में तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो फिर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। That's all for today. Thank you so much for watching.